एलविश यादव अपने साथ लेकर आए हैं शिवानी के लिए एक बड़ा मेसेज आखिरकार किसका मेसेज लाए हैं और क्या आ रही है खबर चलिए हम आपको बताएंगे टीवी धमाका पर लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर लीजे अब घर के अंदर एलविश यादव आए हैं एलविश यादव ने आते साथ जो है मनीशा की तारीफ की है यहाँ पर रैंकिंग की जब बात आई तो उन्होंने बहुत ही अच्छी रैंकिंग शिवानी को दी है उसने और फैजु ने मिलकर शिवानी को नमबर वन कहा है लेकिन हम आपको बता दे कि यहाँ पर अब देखने को मिलेगा कि किस तरीके से यहाँ देखते रह गए बाकी घरवाले क्योंकि एलविश अपने साथ लेकर आए हैं मनीशा रानी का मैसेज आप सोचेंगे कि मनीशा रानी और अलविश के बीच तो सब कुछ ठीक ठाक नहीं था लेकिन ऐसा नहीं है यहाँ पर अब मनीशा रानी ने शिवानी कुमारी के लिए भेजा है बहुत ही प्यारा और खास मैसेज क्या कहा है यहाँ पर मनीशा ने चलिए हम आपको बताते हैं यहाँ पर मनीशा रानी ने शिवानी को बहुत ही सारा प्यार भीजा है इसके अलावा वो कहती नजर आई कि शिवानी तुमें कोई कुछ भी बोले तुमें कोई कुछ भी कहे एक चीज हमेशा याद रखना कि तुम्हारी सादगी ही तुम्हारी पहचान है और जिस दिन तुम्हारी ये सादगी खतम हो जाएगी उस दिन तुम अपनी पहचान भी खोदोगी तुम्हारी सादगी की वज़े से ही बाहर तुमें बहुत प्यार मिल रहा है और इसी साथ्गी के वज़े से तुम बहुत आगे तक जाओगी इतना ही नहीं यहाँ पर अब एलविश ने मनीशा रानी का वीडियो मैसेज तो सुनाया ही साथ में अब यहाँ पर उसने शिवानी को नंबर वन की रैंकिंग भी दी मनीशा ने ये भी कहा कि बहुत जारे लोग जो हैं तुमारी बातों पर तुमारे धंग पर सवाल उठाएंगे लेकिन तुम हमेशा रियल रहना क्योंकि वही तुमारी पहचान है तो एक बात तो तैह है कि लगातार जहां शिवानी और मनीशा में कमपैरिजर हो रहा था वही अब खुछ शिवानी ने मनीशा की तारीफ कर दी है यहाँ पर मनीशा ने भी अब शिवानी की तारीव की शिवानी तो अक्सर मनीशा की तारीव करती नजर आती ही है लेकिन बात तो तब है अब जब मनीशा रानी ने शिवानी के लिए भेजा है क्यों सा ओडियो मेसेज आप क्या कहेंगे इस पर? क्या आपको भी मनीशा और स्रिवानी में सिमिलारिटीज नजर आती हैं या नहीं? कमेंट में अपनी राय लिखकर जरूर बताएं